हमारा जो कंटेंट है, क्या उससे ऑडियंस एंगेज कर रही है या सिर्फ वो इन्फॉर्मेटिव है, राइट? क्योंकि जि, जिस कंटेंट के साथ ऑडियंस एंगेज करती है वो ऑटोमेटिकली ग्रो करता है आपका।
पैसा कैसे कमाया जाता
हमेशा एक बात याद रखना कि यूट्यूब व्यूज़ के ऊपर पैसे नहीं देता, यूट्यूब पैसे देता है आपका एड्स के ऊपर। नंबर ऑफ एड्स ज़्यादा है, रिटेंशन टाइम ज़्यादा है आपका, ठीक है, तो आपका जो व्यूज़ का अमाउंट बनेगा ना वो ज़्यादा बनेगा।
है? एक जो नीचे बूस्ट आता है वो वो करना चाहिए, वो करना चाहिए।
एग्जैक्टली. वो देखो बिजनेसमैन को ज़्यादा हेल्प करता है, जिसको अपना बिजनेस ग्रो करना है या कोई कंटेंट ऐसा है जो आप चाहते हो कि वो लोगों तक पहुंचे।
ठीक है। ठीक है। हम्म हम्म।
पर
अगली बार अच्छा कंटेंट वो फिर ऑर्गेनिक व्यू में जाता नहीं है, ये बात भी देखी गई है।
मेरे पास ऐसे ऐसे चैनल भी आए हैं जिन पे ऐड लगने के बाद भी उन पे ऑर्गेनिक अच्छे व्यूज़ आए हैं।
एक हैक से कैसे बचें?
अवेयरनेस, हमारे को तो इस बारे में नॉलेज थी, हमने बोल दिया कि ये हैकर का मैसेज है।
ठीक है।
अब जिसको अवेयरनेस नहीं है वो लोग क्या करते थे, वो लोग वेरिफिकेशन के लिंक पे क्लिक करके डिटेल डाल देते थे और इमीडिएट आपका अकाउंट हैक हो जाता था।
अपनी, हाँ।
शॉर्ट्स का कंसेप्ट क्या था, रिसेंटली लॉन्च हुआ है। वो क्यों लॉन्च हुआ? instagram के ऊपर भी शॉर्ट्स का आ गया आपका, फेसबुक के ऊपर भी शॉर्ट्स का आ गया। तो शॉर्ट्स को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खुद प्रमोट कर रहे हैं ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया का यूज़ करें।
हैशटैग काम करता है किसी वीडियो को प्रमोट करने में?
पहले करता था बेसिकली, अभी क्या है, अभी सिर्फ कंटेंट पे ही फोकस किया जा रहा है। पहले क्या था, अगर आप किसी ब्रांड की प्रमोशन कर रहे हो विदाउट कोलैबोरेशन तो वो चलता था। अभी अगर मान के चलो आपने एक शोरूम खोला हुआ है जिसमें आपके पास एडिडास के शूज़ भी हैं, प्यूमा के भी हैं, आपने वो अपने इंस्टा के ऊपर डाल दिए, ठीक है, आज नहीं कुछ टाइम के बाद आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि सर आपका अकाउंट डिसेबल हो गया।
जी।
अब आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, हम लोग सोशल मीडिया के यूज़ से अभी लाखों बिजनेसमैन ऐसे हैं जो पैसा कमा रहे हैं, यूज़ तो वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का ही कर रहे हैं, ठीक है।
ठीक है। जी।
अब मैं खुद यूट्यूब से पैसा नहीं कमा रहा, लेकिन अब मैं यूट्यूब की सर्विसेज सेल करके पैसा कमा रहा हूँ, राइट।
जी।
तो वो डिपेंड करता है कि आप उस प्लेटफॉर्म का यूज़ कैसे कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले आप अपने एक प्लेटफॉर्म को स्ट्रॉन्ग बनाइए। अगर आपकी ऑडियंस फेसबुक पे है तो उसके बाद चाहे आप यूट्यूब पे जा रहे हैं, चाहे आप इंस्टा के ऊपर जा रहे हैं, वो ऑडियंस आपकी डिवाइड होती जाएगी।
चैनल का नाम बदलना सही रहता है कि हम बदल लेते हैं दो तीन बार?
वो देखिए क्या होता है, जब भी आप चैनल स्टार्ट कर रहे हो वो आपकी सोशल अपना सोशल मीडिया की डायरेक्टरी में आ जाता है। हम लोग सर्च करते हैं, जितना ज़्यादा सर्च करते हैं वो आपका ऊपर नाम दिखाना स्टार्ट कर देता है।
जी।
लेकिन अगर आप उसको मल्टीपल टाइम चेंज करोगे ना तो कहीं ना कहीं वो आपके पेज की एल्गोरिथम पे इम्पैक्ट डालता है।
गूगल एड से अपने उस पर पैसा लगाया, ऐड लगाई अपनी, तो उसका पैसा अगर मान लो नहीं आएगा?
बहुत कम, जितना लगाओगे उससे बहुत मिनिमम पाओगे, राइट।
बहुत कम।
लोगों को क्या लगता है कि हम हमारे पास आएंगे और हम मिनट में जादू करेंगे और पेज रिकवर हो जाएगा।
जी।
हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जिसका पेज हैक हुआ है प्लस जो प्लेटफॉर्म है उनके बीच में एज ए लॉयर काम करते हैं।
पेज हैक हो गया है, व्यूज नहीं आ रहे, यूट्यूब नहीं चल रहा, लाइक्स कम आ रहे हैं, रीच नहीं आ रही। ये बड़ी सारी प्रॉब्लम मेरे साथ भी थी, अब भी है। विदाउट फिल्टर टॉक में मैं MrSamri इसी टॉपिक पे आज बात करेंगे। मेरे साथ हैं जितेंद्र गोस्वामी। क्या हाल है पाजी?
बहुत बढ़िया सर, आप बताइए।
पाजी आपका instagram बढ़िया ग्रो कर रहा है, कैसे कर रहा है?
कंटेंट की वजह से, रिजल्ट्स की वजह से।
फिर कैसे कैसे ग्रो करता है? ये बेसिक सवाल है यार, शुरुआत कैसे की जाए,
देखो, डिपेंड करता है कि हमारा कंटेंट कैसा है। सेकेंडली, हमारा जो कंटेंट है क्या उससे ऑडियंस एंगेज कर रही है या सिर्फ वो इन्फॉर्मेटिव है, राइट? क्योंकि जि, जिस कंटेंट के साथ ऑडियंस एंगेज करती है वो ऑटोमेटिकली ग्रो करता है आपका।
पैसा कैसे कमाया जाता है? कहते हैं कि यार एक लाख व्यूज मुझे आए तो मुझे तो सौ डॉलर आया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अगर आप डिजिटल मार्केटिंग करते हैं तो आपको एक लाख व्यूज पे मेरे से ज़्यादा डॉलर कैसे आते हैं? वो क्या रीजन होता है,
वो डिपेंड करता है आपका कि उसमें आप अगर एक लाख व्यूज़ आ रहे हैं, हमेशा एक बात याद रखना कि यूट्यूब व्यूज़ के ऊपर पैसे नहीं देता।
कैसे देते हैं?
यूट्यूब पैसे देता है आपका एड्स के ऊपर, ठीक है। अब मान के चलो आपने कोई पंद्रह मिनट की वीडियो अपलोड की है, उस पर आपके एक लाख ऑर्गेनिक व्यूज़ आए हैं, ठीक है।
ठीक है, ठीक है,
एक आपकी दूसरी वीडियो है जो पाँच मिनट की है, उस पर भी आपके एक लाख व्यूज़ आए हैं, ठीक है।
ठीक है, ठीक है,
उस पंद्रह मिनट वाली पे जो एक लाख व्यूज़ आया है ना, उस पर आपका अमाउंट ज़्यादा बनेगा, क्योंकि जितनी लंबी वीडियो होगी नंबर ऑफ एड्स उतनी ही ज़्यादा होंगी आपकी, ठीक है।
हम्म, ठीक है, ठीक है,
अगर नंबर ऑफ एड्स ज़्यादा है, रिटेंशन टाइम ज़्यादा है आपका, ठीक है, तो आपका जो व्यूज़ का अमाउंट बनेगा ना वो ज़्यादा बनेगा।
ठीक है। एक हम लोग शुरू में देखते हैं, शुरुआत कर रहा है कोई भी लड़का, कोई भी यूट्यूबर, कोई भी instagram पे रील्स बना रहा है, शुरुआत में बड़ी दिक्कत रहती है कि पकड़ पकड़ के फ़ोन शेयर करवाते हैं हम लोग, फ़ोन अननोन अननोन लोगों से भी हम फ़ोन पकड़ते हैं, उनके सर्च करके वो करते हैं ना।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। राइट, एग्जैक्टली।
तो ये उस टाइम शुरुआत में कैसे बूस्ट करें खुद को?
देखो क्या होता है, एक तो पेड कैंपेनिंग होती है, सेकेंडली क्या होता है, अभी आजकल पेड ग्रुप भी चल रहे हैं।
ओके,
अब जो ग्रुप ऑलरेडी ग्रो कर चुका है, ठीक है, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग आपकी पोस्ट को अप्रूव करने का कुछ अमाउंट लेते हैं।
ठीक है,
अब जिस ग्रुप के अंदर ऑलरेडी मिलियन में फॉलोअर्स हैं, ठीक है, या मिलियंस में ग्रुप मेंबर हैं, और आप चाहते हो कि मुझे इस ग्रुप के अंदर अपना कंटेंट पोस्ट करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएँ, शेयर आएँ, ठीक है, तो जो ग्रुप के एडमिन है वो कुछ चार्ज करते हैं आपसे, ठीक है, उसके थ्रू भी आप कर सकते हो, वो पूरा ऑर्गेनिक होता है।
ठीक है, जी, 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 ठीक है, ठीक है, ठीक है।
पे तो आप कर रहे हो, ठीक है, लेकिन जो कंटेंट आपका ग्रो कर रहा है ना वो ऑर्गेनिक वे में कर रहा है।
एक जो नीचे बूस्ट आता है वो वो करना चाहिए, वो करना चाहिए।
एग्जैक्टली। वो देखो बिजनेसमैन को ज़्यादा हेल्प करता है, जिसको अपना बिजनेस ग्रो करना है या कोई कंटेंट ऐसा है जो आप चाहते हो कि वो लोगों तक पहुंचे, राइट, वो ऑर्गेनिक नहीं पहुंच पा रहा, तो उसके लिए अगर आप उसको प्रमोट कर रहे हो तो उसमें क्या कुछ ऐसा नहीं है कि इलीगल है या कोई सही नहीं है, ये लोगों का मिथ है कि हमको प्रमोट नहीं करना चाहिए।
ठीक है, ठीक है, हम्म, हम्म, हम्म,
अगर कोई कंटेंट है, हम उसको जेन्युइनली प्रमोट करना चाहते हैं कि वो लोगों तक जाए। अब मान के चलो कोई ऑफर हमने निकाला है, ठीक है, या कोई डील हमने निकाली है, अब हम अपने ग्रुप में कहाँ तक शेयर कर लेंगे उसको, ठीक है।
जी।
लेकिन अगर हम किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को अमाउंट पे कर रहे हैं कि आप हमारा कंटेंट प्रमोट करो, ठीक है, तो कर रहा है ना वो जेन्युइन वे के अंदर।
अगली बार अच्छा कंटेंट वो फिर ऑर्गेनिक व्यू में जाता नहीं है, ये बात भी देखी है, ऐसा क्यों होता है?
ऐसा लोगों को लगता है। मेरे पास ऐसे ऐसे चैनल भी आए हैं जिन पे ऐड लगने के बाद भी उन पे ऑर्गेनिक अच्छे व्यूज आए हैं। वो आपके कंटेंट के ऊपर है।
ठीक है।
हमको लगता है कि हमारा चैनल फ्रीज हो गया है, ठीक है, मैं मानता हूँ अगर आप अपने चैनल पे कोई कंटेंट अपलोड ही नहीं करोगे, ठीक है, या आप मल्टीपल टाइम कंटेंट को सेम कंटेंट अपलोड कर रहे हो, या टाइम फ्रेम आपका कम है कंटेंट अपलोड करने के बीच में, अभी आपने अपलोड किया फिर पंद्रह मिनट बाद कर दिया, फिर आपने आधे घंटे बाद कर दिया, ठीक है, टाइम फ्रेम कम है आपका, तो उस केस में क्या करता है, उस केस में सोशल मीडिया खुद आपके अकाउंट को फ्रीज करता है।
ठीक है। एक हैक से कैसे बचें?
अवेयरनेस।
कैसे?
देखिए अभी रिसेंटली क्या हुआ था, काफ़ी ज़्यादा हाइप हुई थी हैक के ऊपर कि अलग अलग अकाउंट से आपके पास मैसेज आ रहे हैं कि आपका पेज डिसेबल हो गया या आपके पेज पे वायलेशन है, ट्वेंटी फोर आवर के अंदर वो डिसेबल हो जाएगा या डिलीट हो जाएगा।
जी। जी।
जिसको अवेयरनेस थी कि ये स्कैम है, ये हैकर मैसेज भेज रहा है, ठीक है, बहुत से लोगों के मेरे पास भी कॉल आए कि सर ये मैसेज आया है, देखना मेरे पेज को क्या हो गया, ठीक है, हमारे को तो इस बारे में नॉलेज थी, हमने बोल दिया कि ये हैकर का मैसेज है।
जी। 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 ठीक है।
अब जिसको अवेयरनेस नहीं है वो लोग क्या करते थे, वो लोग वेरिफिकेशन के लिंक पे क्लिक करके डिटेल डाल देते थे और इमीडिएट आपका अकाउंट हैक हो जाता था।
अपनी हाँ।
अभी रिसेंटली मेरी कंटिन्यू फेसबुक पे इसके बारे में बात हुई, उनके पास मिलियंस ऑफ पेज की रिक्वेस्ट आई हुई है जो हैक है इस टाइम पे।
बचें कैसे? मतलब उस डिटेल ना फिल करें?
बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको कहीं पे भी लग रहा है कि आपके पेज में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप जो स्पेशलिस्ट है ना उससे ये बात करें। आप खुद अगर कोई स्टेप लेने लगोगे ना, हो सकता है वो आपका जेन्युइन में कोई प्रॉब्लम आ रही हो, ठीक है, लेकिन जो स्पेशलिस्ट होगा वो आपको सही गाइड करेगा। अब जिसको नॉलेज नहीं होगी वो लोग उस लिंक पे क्लिक करके डिटेल्स डाल देंगे और बाद में बोलेंगे कि सर मेरा पेज हैक हो गया, मेरी ही गलती थी। बहुत लोगों ने रियलाइज़ किया कि मेरी ही गलती थी तभी।
हम हम देखते हैं शॉर्ट्स पे व्यूज होते हैं मिलियंस, सब्सक्राइबर भी होते हैं। जब हम बड़ी वीडियो डालते हैं आठ से दस मिनट की, चालीस मिनट की, उस पर व्यूज नहीं आते।
हम्म हम्म एग्जैक्टली राइट।
ये क्या रीज़न है?
शॉर्ट्स का कंसेप्ट क्या था, रिसेंटली लॉन्च हुआ है। वो क्यों लॉन्च हुआ? instagram के ऊपर भी शॉर्ट्स का आ गया आपका, फेसबुक के ऊपर भी शॉर्ट्स का आ गया। तो शॉर्ट्स को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खुद प्रमोट कर रहे हैं ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया का यूज़ करें।
पर उसका पैसा नहीं आता शॉर्ट्स का ज़्यादा, तो उसमें पूरी
एग्जैक्टली क्यों नहीं आता?
आपका एक तो जो नंबर ऑफ लेंथ है वीडियो की वो कम है, राइट।
ठीक है।
सेकेंडली अगर लेंथ कम है तो एड्स कम आएंगी, अब एड्स कम आएगी तो अमाउंट कम आएगा। बेसिकली शॉर्ट्स का जो यूज़ है ना, वो आपको प्रमोट करने के लिए, आपको ग्रो करने के लिए उस टर्म में यूज़ हो रहा है। अगर हम मनी के टर्म में देखें ना, तो मनी के टर्म में इतना ज़्यादा अमाउंट नहीं आएगा, लेकिन अगर आप उससे अपनी रीच चेक करोगे, नंबर ऑफ व्यूज़ चेक करोगे, राइट, एंगेजमेंट चेक करोगे, तो वो आपकी इंक्रीज होगी।
अगर आपका बंदा ही कोई पेज को हैक कर लेता है, आपका नोन टू बंदा है, उसके पास आईडी पासवर्ड है, उससे कैसे बचें?
हम्म हम्म। देखो वो डिपेंड करता है कि आपने लॉगिन कहाँ किया है।
ठीक है।
अगर किसी ट्रस्टेड डिवाइस पे आप कर रहे हो, अब मेरे पास कोई मुंबई बैठा है, कोई कैलकाटा बैठा है, कोई बेंगलोर बैठा है, कोई पुणे बैठा है, वहाँ से मेरे पास कॉन्टैक्ट आते हैं। वो लोग मुझे अपना ईमेल आईडी भी देते हैं, वो लोग मुझे अपना पासवर्ड भी देते हैं। मेरे खुद के सिस्टम के अंदर ऐसे ऐसे चैनल पड़े हैं जिनके लाखों में सब्सक्राइबर हैं, राइट। तो वो डिपेंड करता है देने से पहले कि हम जिस कंपनी को अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करवा रहे हैं वो जेन्युइन है या नहीं है। इस तरीके से हम लोग बच सकते हैं।
हैशटैग काम करता है किसी वीडियो को प्रमोट करने में?
पहले करता था बेसिकली, अभी क्या है, अभी सिर्फ कंटेंट पे ही फोकस किया जा रहा है।
कोई नई चीज़ आई है जिससे हैशटैग की मिलती जुलती कि हम यूज़ करें और वो बूस्ट हो जाए, वो कंटेंट लोगों तक पहुंचे?
नहीं नहीं, अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि एल्गोरिथम चेंज होते रहते हैं आपके। अभी क्या है, आपने देखा होगा थोड़े टाइम से ये बहुत इश्यूज आ रहे हैं कि मेरा पेज डिसेबल हो गया। मोस्टली इंस्टा के अंदर ये चीज़ आ रही है। पहले क्या था, अगर आप किसी ब्रांड की प्रमोशन कर रहे हो विदाउट कोलैबोरेशन तो वो चलता था। अभी अगर मान के चलो आपने एक शोरूम खोला हुआ है जिसमें आपके पास एडिडास के शूज़ भी हैं, प्यूमा के भी हैं, आपने वो अपने इंस्टा के ऊपर डाल दिए, ठीक है, आज नहीं कुछ टाइम के बाद आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि सर आपका अकाउंट डिसेबल हो गया।
जी। जी।
मेरे पास बहुत से ऐसे जिनके मिलियन मिलियन में फॉलोवर्स हैं वो लोग भी आए हैं कि सर अकाउंट डिसेबल हो गया, अब हम क्या करें। क्योंकि उस समय पे पॉलिसी अलग थी जब आपने डाली थी वो पोस्ट, लेकिन आज पॉलिसीज चेंज हो गई हैं, तो हमको अप टू डेट रहना पड़ेगा अगर हमारे हमको सोशल मीडिया सही ढंग से चलाना है तो।
instagram पैसे देता है?
instagram के अंदर बोनसेस नाम का एक ऑप्शन है, वो कुछ क्रिएटर्स के लिए अवेलेबल है। बीच में स्टार्ट हुआ था कि हम लोग राउंड अप करेंगे सबके लिए, लेकिन वो नहीं हुआ। यूएस के अंदर अभी भी वो चल रहा है, ठीक है, लेकिन इंडिया के अंदर सिर्फ इनवाइट ओनली प्रोग्राम है वो।
एक फेसबुक से पैसा कैसे कमा सकते हैं? फेसबुक पे मान लो मैंने एक लाख व्यूज़ हैं, यूट्यूब पे भी उसी वीडियो के एक लाख व्यूज़ हैं, यूट्यूब मुझे पैसा ज़्यादा दे रही है, फेसबुक कम दे रही है, ये क्या चीज़?
ठीक है, ठीक है, exactly, both are different platform. दोनों की पॉलिसीज चेंज है, दोनों के मोनेटाइजेशन की रिक्वायरमेंट अलग अलग है, दोनों का जो अमाउंट है पे करने का वो भी अलग अलग है, right, both are not same.
जी जी। Okay।
So that's why अगर आप फेसबुक पे एक लाख व्यूज़ आ रहे हैं उसका अमाउंट आपको कम मिलेगा, लेकिन अगर सेम वीडियो है, वीडियो लेंथ भी सेम है, रिटेंशन टाइम भी सेम आ रहा है, ठीक है, और यूट्यूब आपको उससे ज़्यादा अमाउंट देगा।
ये लोगों का मिथ है कि हमारे को फेसबुक से अच्छा अमाउंट आ रहा है, यूट्यूब से कम आ रहा है। आप चेक तो करो उसके बारे में कि आपका उस पर रिटेंशन टाइम कितना आ रहा है फेसबुक पे और यूट्यूब पे कितना आ रहा है। अब कई वीडियो ऐसी होंगी जो यूट्यूब पे आपको कम दे रही है और फेसबुक पे ज़्यादा दे रही है, फिर लोग बोलते हैं फेसबुक पे ज़्यादा पैसा आ रहा है।
जी।
वो लोग लॉजिक नहीं समझते कि आ क्यों रहा है।
ठीक है। और कौन कौन से प्लेटफॉर्म है जिनसे पैसा कमाया जा सकता है?
देखो प्लेटफॉर्म तो ऑनलाइन बहुत है आपके, ठीक है, बट डिपेंड करता है कि हम लोग यूज़ कैसे कर रहे हैं उसको। अब आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है, हम लोग सोशल मीडिया के यूज़ से अभी लाखों बिजनेसमैन ऐसे हैं जो पैसा कमा रहे हैं, यूज़ तो वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का ही कर रहे हैं, ठीक है।
ठीक है। जी।
अब मैं खुद यूट्यूब से पैसा नहीं कमा रहा, लेकिन अब मैं यूट्यूब की सर्विस सेल करके पैसा कमा रहा हूँ, राइट।
जी।
तो वो डिपेंड करता है कि आप उस प्लेटफॉर्म का यूज़ कैसे कर रहे हैं।
मुझे एडवर्टाइजमेंट मिली है, एक लाख रुपए देते हैं, वो बोलते हैं कि आप ये लिंक अपनी बायो में डाल दें तो हम आपको इतना पैसा पे कर देंगे, एक स्टोरी डाल दें और एक लिंक डाल दें बायो में और अपने दोस्तों को शेयर कर दें, एक रील बना के डाल दें।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
मैं डालता हूँ, उसके बाद मेरा पेज हैक हो जाता है।
एग्जैक्टली।
क्यों होता है?
क्योंकि आप चेक नहीं कर रहे ना, सामने जो कंपनी आपको ब्रांड प्रमोशन की डील दे रही है, आपने उसके बारे में चेक ही नहीं किया कि वो लीगल भी है या नहीं है, राइट। क्योंकि किसी भी ब्रांड प्रमोशन को लेने से पहले आप उनके बारे में अच्छे से चेक कीजिए कि वो जेन्युइन है या नहीं है। उनसे पहले कौन किस इन्फ्लुएंसर ने या यूट्यूबर ने डील की हुई है, उनसे रिव्यूज़ लीजिए, राइट, कि मेरे पेज को तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लोग क्या करते हैं, कुछ पैसों के चक्कर में अपना सोशल मीडिया गवा बैठते हैं, वो इसी रीज़न की वजह से होता है,
जी। अभी अभी केस मैंने आपको बताया, आपने मुझे बताया, तो ठीक कैसे होगा?
राइट।
आपने वो रीज़न दिया, कोई टेररिज्म वाला कुछ था।
एग्जैक्टली, टेररिस्ट अटैक का उसमें प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि जब भी आपका पेज डिसेबल होता है तो वहाँ पे मेंशन होता है कि वो किस रीज़न की वजह से, कौन सी पॉलिसी इशू की वजह से वो हैक हुआ है या डिसेबल हुआ है।
कॉपीराइट क्लेम और स्ट्राइक में क्या फ़र्क है?
कॉपीराइट क्लेम आप ये मान के चलो एक टाइप की वार्निंग है, राइट।
ठीक है।
अगर आपने मान के चलो यूट्यूब पे क्लेम आ गया, ठीक है, आपने म्यूज़िक चेंज कर दिया या म्यूज़िक साइलेंट कर दिया आपने, तो वो क्लेम हट जाएगा आपका, ठीक है। स्ट्राइक में क्या होता है, वीडियो डिलीट भी होगी, प्लस 90 डेज तक वो स्ट्राइक आपकी एक्टिव रहेगी आपके पेज के ऊपर या यूट्यूब चैनल के ऊपर, उसको आप रिमूव नहीं कर सकते।
ठीक है। ठीक है।
और अगर तीन स्ट्राइक आपकी आ जाती हैं एक टाइम फ्रेम के अंदर, तो आपका जो यूट्यूब चैनल है वो परमानेंट डिसेबल भी हो जाएगा।
ठीक। जी। जब मैंने चैनल नया शुरू किया तो पैसे दे के भी फॉलोवर बढ़ते हैं, पैसे दे के भी सब्सक्राइबर बढ़ते हैं और पैसे दे के भी वॉच टाइम पूरा होता है, ऐसा कुछ है?
या एग्जैक्टली ये भी है, अभी भी चल रहा है, राइट, और पहले भी चल रहा था।
है या था? उसका फायदा है कि?
देखो वो डिपेंड करता है कम टाइम के अंदर आपको ग्रो करना है तो, राइट।
ओके।
अब मान के चलो हम लोग बोलते हैं कि यार बोट्स हैं, ये चीज़ बोट्स के लिए मैं साफ मना करता हूँ, क्योंकि बोट से क्या होता है आपकी रीच डाउन होती है, राइट।
ठीक है।
बोट से क्या होता है आपका पेज फ्रीज होता है।
जी।
अगर आप कोई सस्ती आइटम लोगे, राइट, तो ऑब्वियस सी बात है वो कहीं ना कहीं आपके सोशल मीडिया पे इम्पैक्ट करेगी, इसलिए।
जी। सस्ता रोए बार बार, महंगा रोए एक बार।
<laughs>
तो ऑर्गेनिक करना चाहिए सब।
एग्जैक्टली।
तो आपको कितना टाइम हो गया अभी? कैसे कैसे केसेस देखे हैं आपने अभी तक?
मुझे मुझे डिजिटल मार्केटिंग के अंदर आए तीन साल हो चुके हैं।
ओके, किस नाम से है आपकी firm?
Yes, S M M package private limited के नाम से।
तो इसके पैसे मुझे देंगे, मैंने आपकी प्रमोशन कर दी।
वो डिपेंड करता है।
<laughs> अ, कैसा एक्सपीरियंस है? अगर कोई नया बच्चा आके सीखना चाहे तो इसका क्या प्रोसेस रहता है आपके पास आए तो?
देखिए, मैं सिखाता नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको गाइड कर सकता हूँ, राइट, सही डायरेक्शन दिखा सकता हूँ कि आप कहाँ जाके सीख सकते हैं, राइट। एक होता है ना कि कंसल्ट करना, जिसको हम बोलते हैं कि कंसल्टेंसी देना किसी चीज़ के बारे में, तो वो मैं आपको प्रोवाइड करवा सकता हूँ।
मुझे फेसबुक पे काम करना चाहिए, यूट्यूब पे काम करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले आप अपने एक प्लेटफॉर्म को स्ट्रॉन्ग बनाइए। अगर आपकी ऑडियंस फेसबुक पे है तो उसके बाद चाहे आप यूट्यूब पे जा रहे हैं, चाहे आप इंस्टा के ऊपर जा रहे हैं, वो ऑडियंस आपकी डिवाइड होती जाएगी। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि मैं फेसबुक भी ग्रो कर लूँ एक साथ, मैं यूट्यूब पे भी कर लूँ, मैं इंस्टा पे भी कर लूँ, राइट, तो कहीं ना कहीं आपका फोकस जो है ना वो डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, वो एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे अगर आप काम करोगे ना, तो मुझे पता है कि मुझे सिर्फ फेसबुक पे ही करना है, राइट। फेसबुक जब आपका बिल्ड हो जाएगा, आपकी अच्छी खासी ऑडियंस आ गई है, उसके बाद चाहे आप कुछ भी स्टार्ट करो, वो ऑब्वियस सी बात है ऑडियंस आपकी वहाँ भी जाएगी।
चैनल का नाम बदलना सही रहता है कि हम बदल लेते हैं दो तीन बार?
वो देखिए क्या होता है, जब भी आप चैनल स्टार्ट कर रहे हो, वो आपकी सोशल अपना सोशल मीडिया की डायरेक्टरी में आ जाता है। हम लोग सर्च करते हैं, जितना ज़्यादा सर्च करते हैं वो आपका ऊपर नाम दिखाना स्टार्ट कर देता है।
जी।
लेकिन अगर आप उसको मल्टीपल टाइम चेंज करोगे ना, तो कहीं ना कहीं वो आपके पेज की एल्गोरिथम पे इम्पैक्ट डालता है।
ओके, तो ये जो, अ, बटन मिलता है सिल्वर गोल्डन, ये कितने पे लॉक होता है नाम?
हम्म हम्म। ये वन लाख सब्सक्राइबर के ऊपर आपको सिल्वर मिलेगा।
मिलेगा, लेकिन लॉक होता है नाम, कहते हैं नाम अस्सी हज़ार पे लॉक हो जाता है कि अगर आपने जो भी आपका नाम है चैनल का, आप अगर अस्सी हज़ार से पहले चेंज करना तो कर ले, उसके बाद जो करेंगे वही रहेगा।
हम्म। नहीं, ऐसा कुछ पॉलिसी में मेंशन नहीं किया हुआ।
ओके
ठीक है, मैंने खुद अप्लाई करवाया था एक क्लाइंट का मेरा सिल्वर बटन के लिए।
ओके
ठीक है, एक थर्ड पार्टी कंपनी है जिसका यूट्यूब से टाई अप है, वो लोग आपको बटन सेंड करते हैं, कोरियर करवाते हैं।
ओके ओके ओके.
जब आप उसको अप्लाई करोगे ना,
इसको अप्लाई करना पड़ता है या खुद ब खुद वो भेज देते हैं कि?
एक कोड आता है।
ठीक है
जब आपके रिक्वायरमेंट कंप्लीट हो जाती है ना, आपके ऊपर नोटिफिकेशन आएगा यूट्यूब चैनल के ऊपर, उसमें एक कोड होता है।
जी, ओके ठीक है।
ठीक है, और उसमें वेबसाइट का नाम भी मेंशन होता है कि आप इसके ऊपर जाओ, वहाँ पे वो कोड डालो, आपको दिखा देगा you are eligible for silver button और गोल्डन बटन, राइट। उसके बाद आप अपनी डिटेल डालो, वहाँ पे वो चैनल का नाम मांगेगा आपसे, ऑटोमेटिक नहीं आएगा। ठीक है, जो मेन चीज़ काम करेगा वो कोड काम करेगा, राइट। अगर वो नहीं आता फिर हमको अपने हेल्प सेंटर में जाके वहाँ से अप्लाई करना पड़ता है।
गूगल एडसेंस यूज़ करना चाहिए?
गूगल एडसेंस या Google ads?
Ads, sorry, Google ads.
आज आप ये मान के चलो एट्टी टू नाइन्टी परसेंट लोग गूगल एड्स यूज़ कर रहे हैं यूट्यूब प्रमोशन के लिए।
क्या फ़ायदा उसका?
आप देखो ना, अगर आप किसी सॉन्ग के ऊपर चार पाँच लाख रुपए लगा रहे हो, आपने अपने यूट्यूब चैनल पे डाला उसको, आपके व्यूज़ आए पाँच से दस हज़ार, क्या आपको अच्छा लगेगा?
जी। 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 नहीं अच्छा लगेगा।
तो हर सिंगर ये सोचता है कि भाई अगर मैं इतना पैसा अपने सॉन्ग पे लगा रहा हूँ तो मुझे प्रमोशन भी करनी है उसकी। बिना प्रमोशन के आज क्या चलता है? आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया है, ठीक है, चाहे वो ऑनलाइन है चाहे वो ऑफलाइन है, अगर आप उसकी प्रमोशन नहीं करोगे क्या लोगों को पता चलेगा?
जी। उसका पैसा आता है?
गूगल एड्स का
गूगल एड से अपने उस पर पैसा लगाया, ऐड लगाई अपनी, तो उसका पैसा अगर मान लो नहीं आएगा,
बहुत कम, जितना लगाओगे उससे बहुत मिनिमम पाओगे
बहुत कम, फिर भी लोग यूज़ करते हैं।
प्रमोशन के लिए, व्यूज़ के लिए।
और क्या क्या और क्या क्या जरिए हैं जिनके थ्रू हम प्रमोशन कर सकते हैं?
देखो प्रमोशन के तो काफ़ी वेज हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि कौन सा हमारा हमारा को बेनिफिट दे रहा है, राइट, किससे हमको जो रिजल्ट चाहिए वो मिल रहे हैं।
ठीक है। जी।
अब आप मान के चलो हमने कुछ ऑनलाइन स्टार्ट किया है, राइट, मुझे पता है कि मैं फेसबुक पे प्रमोशन लगाऊंगा तो मुझे लीड्स आएंगी, या इंस्टा पे लगाऊंगा तो मुझे लीड्स आएंगी, ठीक है।
जी। जी।
अब लेकिन अब डिपेंड करता है कि हम लोग लोकेशन क्या टारगेट कर रहे हैं, राइट।
जी।
अब मुझे दिल्ली के अंदर सामान सेल करना है, मेरा ऑनलाइन भी मेरा बिजनेस है, राइट, मुझे दिल्ली से बाहर बात ही नहीं करनी या मुझे दिल्ली से बाहर अपना बिजनेस चलाना ही नहीं है, तो मैं ऑडियंस टारगेट दिल्ली की करूंगा, राइट।
जी। जी। ओके। हम्म हम्म। जी।
अगर मैं टारगेट ही मुंबई लेके चला गया, ठीक है, तो आपके प्रमोशन तो बेकार की, आपके पास क्लाइंट तो आएंगे ही नहीं। अगर आ रहे हैं तो आप उनको वापस भेजो, क्योंकि आपको तो बिजनेस दिल्ली में करना है।
जी।
तो वो डिपेंड करता है, प्रमोशन लगाने के भी ट्रिक्स होते हैं कि वो कैसे यूज होगी।
ठीक है, तो ये जानकारी आप साझा की आपने, बहुत बहुत धन्यवाद। एक एक चीज़ मेरे दिमाग में बहुत घूम रही है कि मान लो मेरा चैनल हैक हो गया, किसी प्रकार का इंस्टा हो गया, फेसबुक हो गया, मुझे हम खुद लोग रिव्यू डाल देते हैं, खुद ब खुद रिव्यू डाल देते हैं, तो क्या सही सबसे सेफ क्या है?
हम्म ठीक है। हम्म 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 एग्जैक्टली
आप लोगों के पास आए, खुद उस बात करें फेसबुक से या यूट्यूब से?
राइट। मैं आपको बताता हूँ, देखो हमारे पास राइट्स होते हैं फेसबुक इंस्टा से लाइव चैट करने के, जो एजेंसीज होती हैं, ठीक है।
ओके, ठीक है,
अगर आपको नॉलेज है फिर तो आप रिव्यू में डालो, ठीक है, हर चीज़ चेक करने के बाद।
ठीक है, ठीक है।
अगर नॉलेज नहीं है तो आप उसको मत छेड़ो, आप किसी स्पेशलाइजेशन के पास जाओ जिसको ऑलरेडी इस चीज़ के बारे में नॉलेज है कि हम लोग क्या कर सकते हैं। अगर आपका परमानेंट डिसेबल हो जाता है उसके बाद भी बहुत प्रॉब्लम होती है उसको रिजॉल्व करने के अंदर, क्योंकि वो डिपेंड करता है कि वो जो डिसेबल हुआ है वो किस रीज़न की वजह से हुआ है।
डरा हुआ व्यक्ति डाल देता है रिव्यू ना, क्या करे भाई।
एग्जैक्टली, क्यों फिर वही चीज़ तो ख़राब करती है ना सर। अगर आप मान के चलो डर गए, मैं I can understand कि यार मेरे इतने साल की मेहनत है, वो हैक हो गया या वो डिसेबल हो गया तो करता है गलती बंदा, ठीक है, लेकिन वहाँ पे समझदारी से काम लेना पड़ेगा, हमको पेशेंस रखने पड़ेंगे उस चीज़ के लिए। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पहले इंस्टा से बात करते हैं इसके चीज़ के लिए, क्योंकि देखिए कोई कंटेंट जो डला हुआ है, आपका अकाउंट डिसेबल हो गया, आपने उसको रिव्यू में डाल दिया, ठीक है, उसमें चेंजेस तो हुए ही नहीं है, तो जो चीज़ पहले थी वो चीज़ अब है, वो रिव्यू करने के बाद भी आपको परमानेंट डिसेबल कर देगा, उसका फ़ायदा क्या है फिर?
जी। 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 मतलब आपके पास आते हैं, कोई भी आए तो अ, रहता है बड़े लोगों को यार पता नहीं कितने पैसे लेंगे, तो आप किस हिसाब से लेते हैं उस चैनल की रीच के सब्सक्राइबर को देख के भी?
एग्जैक्टली। नहीं देखिए मेरा क्या है, मैं आपको बताता हूँ, मेरे जो चार्जेस स्टार्ट होते हैं ना, चाहे वो हैकिंग का है, चाहे वो आपके अकाउंट डिसेबल का है, राइट, वो थर्टी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट है मेरे। इंडिया लेवल के ऊपर हम लोग काम करते हैं और आउट ऑफ इंडिया भी काम करते हैं।
ठीक है।
आउट ऑफ इंडिया तो इसके चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं, वो लैक्स के अंदर हैं।
जी। जी।
हमारी बाहर भी डील होती है ना, राइट, बाहर के भी जो हमारे क्लाइंट्स हैं वो लोग खुद बताते हैं कि सर वहाँ पे चार्जेस आप ये मान के चलो दो दो लाख भी ले रहे हैं लोग, राइट।
ओके।
तो वो डिपेंड करता है। और क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, छोटे जो चैनल हैं, राइट, या छोटे जो फेसबुक पेज हैं जिनके दस बीस या तीस हज़ार फॉलोवर्स हैं या पचास हज़ार फॉलोवर्स हैं, उस पर अभी क्या कर रहे हैं, फेसबुक कम इंटरटेन करते हैं।
पचास हज़ार तक जैसे भी।
फेसबुक खुद बोलते हैं मेरे पास लाखों पेजेस ऐसे हैं जो हैक पड़े हैं, राइट। लोगों को क्या लगता है कि हम हमारे पास आएंगे और हम मिनट में जादू करेंगे और पेज रिकवर हो जाएगा।
जी।
हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जिसका पेज हैक हुआ है प्लस जो प्लेटफॉर्म है उनके बीच में एज ए लॉयर काम करते हैं, राइट।
ओके।
हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि जिसका पेज हैक हुआ है he is the right person, चाहे मेटा के आगे है चाहे यूट्यूब के आगे है, कि ये इन्हीं का पेज है, इनको ही एक्सेस चाहिए, राइट।
Okay. ठीक है।
तो इस प्रोसेस के अंदर टाइम लग जाता है। कई बार कोई पेज एक हफ्ते में भी ठीक हो जाता है, किसी को दो महीने भी लग जाते हैं, और कोई कोई छः महीने बाद भी ठीक नहीं होता, उसमें लंबा टाइम लगता है।
ठीक है।
वो डिपेंड करता है इन्वेस्टिगेशन के ऊपर। इसलिए
बेसिक कस्टमर आपके पास कैसे आते हैं कि यार ये हो गया, वो क्या रहती है चीज़ें
देखिए मेरे पास हर टाइप के क्लाइंट्स आते हैं, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है, फेसबुक पेज हैक हो गया या यूट्यूब चैनल डिसेबल हो गया, राइट।
ज़्यादातर?
और जैसे कि हमारी डिजिटल मार्केटिंग कंपनी है तो वेबसाइट प्रमोशन के लिए भी आगे या सोशल मीडिया मार्केटिंग के लिए भी आगे और एड्स के लिए भी आगे, राइट।
जी। जी।
तो हमारा एक ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ एक दो सर्विस ही है, हमारे पास मोर देन फिफ्टीन सर्विसेज हैं। अभी हमने रिसेंटली लॉन्च किया है सेलिब्रिटी प्रमोशन के लिए।
हम्म हम्म,
आपको कोई भी सेलिब्रिटी चाहिए बॉलीवुड का, आपको इनोग्रेशन करवानी है, आपको इवेंट अपीयरेंस करवानी है, आपको किसी को ब्रांड एम्बेसडर बनाना है या ब्रांड प्रमोशन करवानी है, राइट।
ठीक है। जी। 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 जी।
आप जिस सेलिब्रिटी का नाम बोलेंगे हम वो आपको क्या नाम है प्रोवाइड करवाएंगे।
ये आप अपनी तरफ से सर्विस रखी हुई है आपने?
एग्जैक्टली, ये अभी हमने रिसेंटली लॉन्च की है अगस्त के अंदर,
तीन साल हो गए आपको इस इस इंडस्ट्री में तीन साल हो गए?
राइट।
स्टडी आप पहले आपने बीटेक की है?
नहीं, मैंने एमसीए की थी, उसके बाद मैंने छः साल कॉर्पोरेट में जॉब करी है।
कहाँ इसे एकदम से स्विच किया आपने भाई?
माइंड में था कि खुद का कुछ करना है, राइट।
हो गया वो जो करना चाहते थे, हो गया या करना है?
बहुत ज़्यादा हो गया। मैंने सोचा नहीं था कभी कि मैं मेरी खुद की कंपनी स्टार्ट करूंगा।
यूट्यूबर लाखों करोड़ों रुपए कमाते हैं, डिजिटल मार्केटिंग वाला कितने पैसे कमा सकता है?
हम्म। देखिए, कोई अंत नहीं है,
कोई अंत नहीं है।
आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको पाँच लाख महीना कमाना है, आपको दस लाख महीना कमाना है, या आपको बीस लाख महीना कमाना है, आपके ऊपर है।
कष्ट
आप कितने कैपेबल हो, आपके स्किल्स क्या हैं, राइट, वो डिपेंड करेगा। मार्केट के अंदर काम की कोई कमी नहीं है और डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसी फील्ड है इस टाइम पे जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है।
बिल्कुल।
कोई नया बिजनेस ओपन हो रहा है, उसको भी प्रमोशन की नीड है। कोई पुराना बिजनेस नहीं चल रहा, उसको भी प्रमोशन की नीड है, और जो चल रहा है उसको भी प्रमोशन चाहिए कि मेरा और चले।
पहले कहते थे ईंट उठाओ सिंगर निकलता है, फिर आया कि ईंट उठाओ यूट्यूबर निकलता है।
<laughs>
अब ईंट उठा के मारो ना तो लगती यूट्यूबर के है। इतने यूट्यूबर्स हैं, हर कोई यूट्यूबर है, हर कोई यूट्यूबर है।
एग्जैक्टली, राइट।
एक ऐसा भी कुछ रहता है कि ये ऑडियंस जैसे haryana में इस वीडियो को देखा तो कम व्यूज आएंगे, मतलब सॉरी कम पैसे आएंगे, और पंजाब में देखा रीजनल जहाँ प्रॉब्लम रहती है लैंग्वेज की, ऐसा कुछ?
वो कंट्री बेस के ऊपर है।
ओके।
वो इन आप ये मान के चलो कि ऐसा नहीं कि इंडिया में यहाँ देखा तो इतने व्यूज़ हैं या वहाँ देखा, कंट्री के ऊपर है। अब मान के चलो आपकी कोई वीडियो ऐसी है जो यूएस ने देखी है, राइट, तब आपको अमाउंट ज़्यादा मिलेगा।
जी जी। ओके।
कोई ऐसी वीडियो है जो वही वीडियो सेम अगर इंडिया देख रहा है तो उसका अमाउंट कम मिलेगा, राइट। ऑस्ट्रेलिया देख रहा है तो यूएस से कम है, इंडिया से ज़्यादा है, राइट।
जी।
तो वो डिपेंड करेगा आपका कंट्री रीजन के ऊपर।
हैकिंग से बचा कैसे जाए, मतलब कि क्या क्या उसकी सुरक्षा रखें हम, क्या क्या कैसे बचा के रखें?
देखिए, सबसे पहले तो क्या है, आज के टाइम में आप ये चीज़ समझ लीजिए कि आपका कुछ भी सिक्योर नहीं है।
अच्छा जी।
हमको लगता है कि हमारी जो डिटेल्स हैं वो सिक्योर हैं, राइट। हम खुद लोग क्या करते हैं, कोई एप्लीकेशन हमने डाउनलोड करी, उसका हम एक्सेस दे रहे हैं, चाहे वो आपकी गैलरी है, चाहे फ़ोन बुक है, चाहे कॉन्टैक्ट्स हैं, राइट।
बिल्कुल बिल्कुल, सब कुछ।
वो हम खुद एक्सेस दे रहे हैं अपने हाथ से।
जी।
हम सामने वाली कंपनी को बोल रहे हैं कि सर आप मेरा डाटा यूज़ करो, राइट।
जी।
तो आप खुद सोचो कि आपका क्या सेफ है। हम खुद कोई थर्ड पार्टी वेबसाइट के ऊपर लॉगिन अपना साइन अप कर रहे हैं तो डिटेल डाल रहे हैं, चाहे आपका फ़ोन नंबर है, चाहे ईमेल एड्रेस, और पासवर्ड भी हम वो डाल रहे हैं जो हमने किसी अपने Social Media में डाल रखा होगा या जीमेल में डाल रखा होगा, राइट।
तो तो वो सब ना करें तो चलती तो नहीं है वो ऐप, क्या करें?
एग्जैक्टली, यही तो है ना, हमारा कुछ भी सेफ नहीं है। This is the only reason. अगर आप डिसअप्रूव करोगे तो ऐप नहीं चलेगी, अगर आप अप्रूव करोगे तो आपका डेटा सेफ नहीं रहेगा।
थैंक यू जितेंद्र भाई। बड़ी जो मेरी पर्सनल जानकारी थी ना, जो मेरे पर्सनल सवाल थे, वो मुझे, मैं तो कंप्लीट हूँ, फिर भी मुझे लगेगा कि किसी को और जानकारी चाहिए, मैं पाजी का नाम, इनकी कंपनी की फर्म का, मतलब फर्म का नाम मेंशन कर दूंगा, मेल डाल दूंगा, इनका इंस्टाग्राम हैंडल डाल दूंगा, प्रॉपर जानकारी इनसे ले सकते हैं। फॉलोवर बहुत सारे हैं इनके इंस्टाग्राम पे, सवा पाँच लाख बहुत होते हैं। थैंक यू भाई टाइम देने के लिए।
Thank you, thank you so much.
Yeah.